एक समय की बात है जब शिवजी तपस्या में लिप्त थे और उनकी पत्नी सती का देह त्याग हो चुका था इस संदर्भ में हिमाचल राज और उनकी कन्या पारवती शिवजी के आश्रम में पहुँचे पारवती ने चाहा कि उनका विवाह शिवजी के साथ हो लेकिन शिवजी अपने तपस्या में लगे रहना पसंद करते थे इसे देखते हुए पारवती ने भी तब का आदर किया और शिवजी को प्रसन करने के लिए उनकी अनुरोध को समझा हिमाचल राज ने शिवजी से विनती की मेरी पुत्री पारवती यहां आपकी सेवा करेगी शिवजी ने उत्तर दिया मुझे तब करते हुए न किसी की सेवा की आवश्यक्ता है और नहीं मुझे इसकी जरूरत है मुझे इसकी आवश्यक्ता नहीं है महिला के संबंध में रहने से ध्यान, वैराग्य और तब बिगड सकते हैं अगर एकांत में महिला रहेगी तो मेरा तब भंग हो सकता है इसलिए आप मुझे क्षमा करें और अपनी पुत्री को यहां से ले जाएं शिप जी ने हिमालाय राज को उत्तर दिया